सभी को नमस्ते। केंद्रीय विद्यालय अपर कैंप देहरादून के यूट्यूब चैनल VIDYASETU में आप सभी का स्वागत है। कक्षा तीन विषय हिंदी में हम पाठ आठ बंदर बांट पढ़ रहे थे। बच्चों, पिछली कक्षा में हमने इस पाठ में पढ़ा था कि दो बिल्लियाँ थीं, एक काले रंग की बिल्ली थी और एक सफ़ेद रंग की बिल्ली थी। दोनों बिल्ली आपस में बात करते हैं, एक दूसरे का हाल पूछती हैं। फिर सफ़ेद बिल्ली बताती है कि मैं ठीक तो हूँ, लेकिन मैं बहुत भूखी हूँ। काली बिल्ली बोलती है, मैं भी भूखी हूँ। सफ़ेद बिल्ली बोलती है, खाने को कुछ ढूंढ रही हूँ। तो काली बिल्ली बोली, मैं भी कुछ ढूंढ रही हूँ, मैं भी उसी खोज में निकली हूँ। तो उतने में सफ़ेद बिल्ली बोलती है, मुझे तो रोटी की महक आ रही है। काली बिल्ली बोली, मेरी भी नाक बता रही है कि पास में कहीं ना कहीं रोटी पड़ी है। सफ़ेद बिल्ली बोली, रखी मेज़ पर है। सफ़ेद बिल्ली बोलती है, देखो मेज़ पर रोटी रखी है, लपकूं क्या, मतलब क्या मैं छलांग लगाऊँ रोटी पे, कहीं कोई देख ना ले। तो काली बिल्ली बोली, तू तो डरती रह, मैं तो लेने चली। काली बिल्ली लपकती है, मतलब काली बिल्ली भागकर उस रोटी पर छलांग लगाती है और रोटी लेकर भागने भागने को लगती है। उतने में सफ़ेद बिल्ली बोली, ठहर जा, कहाँ भाग रही है रोटी लेकर, रोटी तो मेरी है। काली बिल्ली बोली, रोटी तेरी कैसे हुई, रोटी तो मैंने ले ली, रोटी तो मेरी है। उतने में सफ़ेद बिल्ली बोलती है, देखी तो मैंने थी। काली बिल्ली बोली, अच्छा अगर तूने देखी तो क्या मैं नहीं देख सकती थी, मेरी भी तो आंखें हैं, है ना, मेरी भी तो दो आंखें हैं। फिर सफ़ेद बिल्ली बोली, रोटी कह दे रही मेरी, वो कह रही है, सफ़ेद बिल्ली बोलती है कि रोटी तो मेरी है, मैं तुझे लेकर नहीं जाने दूंगी। उतने में काली बिल्ली बोली, हट जा यहाँ से, मैं तुझे नहीं दूंगी। सफ़ेद बिल्ली बोलती है, देखूं तो कैसे ले जाती है तू। ठीक है, दोनों लड़ने लग रही, दोनों एक दूसरे से झगड़ा कर रही हैं कि रोटी को लेकर कि रोटी किसकी है। ठीक है, देखो दोनों बिल्लियां लड़ रही हैं आपस में, भागने भाग रही हैं। उतने में बंदर आता है। ठीक है, बंदर दोनों से पूछता है कि तुम दोनों झगड़ा क्यों कर रही हो। सफ़ेद बिल्ली को बोलते हैं, तुम कह रही हो कि रोटी तुम्हारी है। फिर काली बिल्ली को बोलते हैं कि तुम बोल रही हो कि रोटी तुम्हारी है, अब मैं फैसला करूँगा, चलो कचहरी, अब मेरे पीछे पीछे आओ, अब मैं फैसला करूँगा कि तुम दोनों में से रोटी किसको मिलेगी। अच्छा बच्चों, हम यहाँ तक पढ़ चुके थे। ठीक है, अब हम इसके आगे पढ़ते हैं।
दूसरा दृश्य, बंदर की कचहरी। बंदर मेज़ पर बैठा है, रोटी का टुकड़ा सामने रखा है। दोनों बिल्लियाँ मेज़ के सामने इधर उधर खड़ी हैं। अब बंदर सफ़ेद बिल्ली से बोलता है, बोलो, तुमको क्या कहना है? सफ़ेद बिल्ली बोली, श्रीमान, पहले मैंने ही रोटी देखी थी, इससे रोटी पर पूरा हक मेरा बनता है। तो बंदर अब काली बिल्ली को बोलता है, बोलो, तुमको क्या कहना है? काली बिल्ली बोली, श्रीमान, पहले मैं झपटी थी रोटी लेने, इससे रोटी पर मेरा हक पूरा बनता है। बंदर सफ़ेद बिल्ली से बोलता है, एक आंख से देखी थी या दोनों आंखों से? सफ़ेद बिल्ली बोली, दो आंखों से, दोनों आंखों से। फिर बंदर काली बिल्ली से बोलता है, एक टांग से झपटी थी या दोनों टांगों से? काली बिल्ली बोली, दो टांगों से, दोनों टांगों से। फिर बंदर बोलता है, तुम दोनों का था गवाह भी? वो बोलता है, क्या तुम दोनों को किसी ने देखा था? दोनों बिल्लियाँ बोली, कहीं ना कोई कोई नहीं था, कोई ना कहीं। मतलब वो बोलती हैं कि कोई भी नहीं था। तो बंदर बोलता है, बात बराबर बात बराबर। मेरा फैसला है कि रोटी तोड़ तोड़ कर तुम्हें बराबर दे दी जाए। मेरे पास धर्म कांटा है। बंदर मेज़ के नीचे से तराजू निकाल कर लाता है। दो हिस्सों में तोड़कर दोनों पलड़ों पर रखता है और उठाता है। एक पलड़ा नीचे रहता है, दूसरा ऊपर। ठीक है बच्चों, देखो यहाँ पर बंदर है और दोनों काली बिल्ली और सफ़ेद बिल्ली है यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट, अब बंदर बोलता है, यह टुकड़ा कुछ भारी है, यह टुकड़ा कुछ भारी निकला, इसमें से थोड़ा खाकर हल्का कर दूं। फिर तराजू उठता है, फिर तराजू उठाता है। अब पहला पलड़ा ऊपर है और दूसरा नीचे। बंदर कहता है, अब यह टुकड़ा भारी निकला, अब इसको थोड़ा खाकर हल्का कर दूं। फिर तराजू उठाता है। अब पहला पलड़ा नीचे हो गया और दूसरा पलड़ा ऊपर। अब बंदर कहता है, अब यह टुकड़ा भारी निकला। टुकड़े भी कितने खोटे हैं, एक दूसरे को छोटा दिखलाने में ही लगे हुए हैं। मुंह थक गया बराबर करते करते और तराजू उठा उठा कर हाथ थक गया। देखिए बच्चों, जैसे मेज़ पर बंदर बैठा है, इसने जो पकड़ा है ये क्या है? तराजू। ठीक है, अब इसने इसने क्या किया, इसने इस इनके पास एक रोटी थी ना, बिल्लियों के पास कितनी रोटी थी? एक रोटी थी। उन्होंने उस रोटी को, रोटी के दो टुकड़े कर दिए। ठीक है, एक टुकड़ा एक पलड़े पे रखा और दूसरा दूसरे पे। अब बंदर ने क्या किया, उसने एक पल एक रोटी का टुकड़ा बड़ा था और एक छोटा था, तो जो बड़ा था वो तो भारी था, है ना? तो वो क्या करता था, वो नीचे को चला जाता था और हल्का वाला ऊपर होता था। वो कहता अब तो ये बराबर नहीं आ रहे। तो वो उसको बराबर करने के चक्कर में जो बड़ी रोटी थी उसमें से छोटा सा टुकड़ा खा लेता है, ठीक है। अब वो थोड़ा हल्का हो गया, लेकिन अब दूसरा वाला भारी हो गया। तो वो ऐसे ही कभी पहले वाले टुकड़े में से खा लेता और कभी दूसरे वाले टुकड़े में से खा लेता, ठीक है। ऐसे कर कर के वो दोनों टुकड़ों में से खा रहा था, ठीक है। और बिल्लियों को पता भी नहीं लग रहा था कि वो तो उन्हें बुद्धू बना रहा है, ठीक है, उन्हें बेवकूफ़ बना रहा है। आगे बिल्लियों को बंदर की चालाकी का पता ना पता चल गया। हाथ मलती हुई बड़ी उदासी से एक दूसरे को देखते हुए सफ़ेद बिल्ली बोली, आप थक गए, अब ना उठाएं और तराजू। काली बिल्ली बोली, बचा खुचा तो उसको दे दें, हम आपस में बांट खाएंगी। बंदर बोला, नहीं नहीं, तुम फिर झगड़ोगी, मैं झगड़े की जड़ को ही काटे देता हूँ, बचा खुचा भी खा लेता हूँ। अब देखो उन दोनों बिल्लियों को उसने कैसे अपनी चालाकी से पागल बनाया और जो टुकड़ा बचा हुआ था वो भी खा लिया। इतना कहकर बची कुची रोटी भी देखकर खा जा, रोटी भी बंदर खा जाता है और तराजू लेकर भाग जाता है। दोनों बिल्लियाँ आपस में झगड़ा कर बैठी। बुद्धि अपनी खोटी, अब पछताने से क्या होता, बंदर हड़पा रोटी। दोनों बिल्लियाँ बोलती हैं, दोनों आपस में झगड़ा करती हैं, दोनों हम दोनों लड़ रही थी, देखो हम दोनों की बुद्धि इतनी ख़राब है, अब पछताई, अब अब पछता रही हैं दोनों कि देखो ना आधी ना रोटी काली बिल्ली को मिली, ना रोटी सफ़ेद बिल्ली को मिली, और किसको मिल गई, बंदर को, है ना। उसने तो अपनी चालाकी से दोनों बिल्लियों को पागल बना दिया और पूरी रोटी खा गया। आप सभी को इस पार्ट में बहुत मज़ा आया होगा, है ना। आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।